IUD device से pregnancy को कैसे रुका जाता है आई ये 3DNM में से जानते हैं IUD एक T-shape का device होता है ये दो टाइप की होते हैं एक हर्मनल IUD और दूसरा कोपर IUD हर्मनल IUD बोडी में प्रोजेस्टिन हर्मनलीज करता है जिससे वेजैना के cervix में मुझूद मुकस ठिक हो जाता है और फिर स्पर्म यूटरिस के अंदर नहीं आपाता है और कोपर IUD को वेजैना के अंदर एक ट्यूब की मज़से इंसर्ट किया जाता है और cervix के पास एक धागा छोड़ दिया जाता है जिससे उसे कभी भी निकाल सकते है अगर IUD को सही तरह से इंसर्ट किया जाता है तो ये 99% तक प्रेग्नेंसी को रोकता है ये 3, 5 और 10 सालों तक प्रेग्नेंसी को रोक सकता है इससे कुछ side effect भी हो सकते है जैसे heavy bleeding, cramps, लंबे समय तक periods का रहना जासी समस्या भी हो सकती है ऐसी और informative वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्रीजर कर देजेगा